हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। फर्स्ट टाइम विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। एक और दूसरा चैनल है फ्री Stock Market Classes करके, इसको भी चाहो तो सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ आज के दिन के जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियोज है सबके लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हैं, चाहो तो इनको भी कवर कर सकते हो। तो चले दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सर दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर एंड नो डाउट दोस्तों यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं लगभग छः से सात ऐसे कंपनीज के बारे में जो कि मतलब फंडामेंटली स्ट्रांग है। एंड देखा गया तो इन कंपनीज में क्या हो रहा है दोस्तों कि यस अच्छी खासी गिरावट देखने को मिल रही है। शेयर मार्केट में भी हम लोग को अच्छा खासा डिस्काउंट लगते हुए देखने को मिलता है, तो आप ज़रूर चाहो तो इन स्टॉक्स के बारे में शॉपिंग करने का विचार कर सकते हो। हालांकि हमेशा की तरह मैं आपको यही पॉइंट कहना चाहूँगा कि कोई भी डिसीजन लेने से पहले किसी भी कंपनी के क्वार्टर थ्री के रिजल्ट के पहले ब्लाइंडली उसको मत खरीद लेना। पहले कंपनी को चेक करो कि ये कंपनी आपको अच्छी लगती है कि नहीं, बिजनेस अच्छा लगता है कि नहीं, लॉन्ग टर्म के हिसाब से आपको विजन के हिसाब से ये कंपनी का परफॉर्मेंस कैसे लगता है। रैंडमली जाके नहीं खरीदना है दोस्तों। ऐसे बहुत सारे अच्छे अच्छे स्टॉक आपको टॉप लेवल से डाउन देखने को मिलेंगे एंड ऐसे मैं मल्टीपल वीडियोस बनाते रहता हूँ अच्छे कंपनीज के बारे में। तो चलिए अभी देख लेते हैं कौन से ऐसी कंपनीज है जो कि फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग भी है एंड अच्छे डिस्काउंट के ऊपर सेल लगते हुए हम लोग को देखने को मिल चुका है। तो पहली कंपनी है दोस्तों, आप देख सकते हैं आज के दिन भी सवा दो परसेंट गिरते हुए देखने को मिली है। लगातार गिरावट जारी है, छः महीने में सत्रह अठारह परसेंट है, एक साल की बात करोगे तो तीस परसेंट की गिरावट। तो क्या ये स्टॉक खराब हो गया? तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं। पाँच पाँच साल का डेटा आप देख सकते हो, ढाई सौ ढाई सौ परसेंट के रिटर्न्स रहते इतना गिरने के बावजूद। सो ये कोई फर्स्ट टाइम नहीं गिरा है। अगर हम लोग गिरावट की बात करें, आप चेक कर सकते हो कंपनी कितनी गिरी है। मोटा मोटी अगर मैं बात करूँ तो forty seven to fifty percent की गिरावट, तो ये पहली बार नहीं। यहाँ पे भी जो देख रहे हो ना, यहाँ पे भी कंपनी साठ परसेंट गिरी थी। तो इतने शॉर्ट पीरियड में कंपनी जोरदार भागी है। इसके चलते अभी भी इसके रिटर्न्स हम लोग को पॉजिटिव देखने को मिले। तो कंपनी कौन सी है? Balaji Amines. Yes, Balaji Amines की मैं बात करूँ दोस्तों, बिल्कुल ये कोई खराब कंपनी यहाँ पे नहीं है। अगर आपका नजरिया लंबा है तो डेफिनेटली आप इसके बारे में विचार कर सकते हैं। हाँ, अगर आप शॉर्ट टर्म के बारे में अ, मतलब सवाल पूछे जाते हैं, सर अगर आप लॉन्ग टर्म की बात करते हो, अगर मेरा नज़रिया एक डेढ़ साल का है शॉर्ट टर्म के बारे में मैं क्या करूँ, तो दोस्तों मैं शॉर्ट टर्म के बारे में कोई गारंटी नहीं दे सकता। शॉर्ट टर्म में बहुत सारी चीज़ें होती है, बट लॉन्ग टर्म के हिसाब से अगर मैं बात करूँ, यस आपको रिटर्न्स जरूर मिलेंगे। अभी शॉर्ट टर्म में बहुत सारे लोगों ने, इसके पहले भी मैंने वीडियो बनाया था दो हज़ार अठारह में, तभी आप देख सकते हैं कंपनी कितना प्राइस पे देखने को मिलती थी, सिक्स नाइन्टी टू। फिर बाद में कंपनी की हालत इतनी खराब हुई, आप चेक कर सकते हो टू थर्टी नाइन ओवरऑल अगर हम लोग बात करें ट्वेंटी ट्वेंटी तक, तो ये शॉर्ट टर्म का भी हो गया। तो शॉर्ट टर्म में तो लोगों ने एग्जिट कर लिया होगा, बट लॉन्ग टर्म वाले आज आप देख सकते हो फायदे में है। तो इसलिए कहना चाहूँगा कि शॉर्ट टर्म नहीं, मैं लॉन्ग टर्म के हिसाब से बात कर रहा हूँ। सो बालाजी अमाइंस ये मैं इसलिए कवर कर रहा हूँ क्योंकि हाल ही में मैंने वीडियो बनाया था अल्काइल अमाइंस से रिलेटेड, तो बहुत सारे लोग नाराज भी होते, सर बालाजी अमाइंस में कोई गड़बड़ है क्या, अल्काइल अमाइंस के साथ हमेशा आप उसको भी कवर करते हो? तो कोई गड़बड़ नहीं है दोस्तों। जैसे कि आपको बताया अल्काइल अमाइंस में भी क्या हुआ था, जो रॉ मटेरियल रहता है उनका जो दाम रहता है वो हम लोग को बढ़ते हुए देखने को मिला था। तो ऑपरेटिंग जो मार्जिन रहते हैं, ओपीएम की बात करें प्रॉफिट से रिलेटेड, वो थोड़ा बहुत नीचे आते हुए देखने को यहाँ पे मिले थे। सो ये दोनों कंपनियां अच्छी है, आप जरूर चाहो तो इनके बारे में विचार कर यहाँ पे सकते हो। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों, तीन हज़ार सात सौ पे चलने वाली company Info Edge. Yes, Info Edge भी कोई खराब कंपनी नहीं, अच्छी कंपनी है।
एक साल में कितना गिरा है? थर्टी परसेंट। ये बोलने के लिए अगर आप एग्जैक्टली कैलकुलेशन करोगे तो नियर बाय आपको forty, forty five, fifty percent भी डाउन देखने को मिलेगा। सो सेम वही चीज़ है, शॉर्ट टर्म में अच्छी खासी गिरावट देखने को आपको मिले, पर ये देखा गया तो आईटी सेक्टर से रिलेटेड ही डायरेक्टली इनडायरेक्टली बिलोंग करते हुए देखने को मिल जाता है एंड आईटी सेक्टर में एक्स्ट्रा तड़का भी लगते हुए देखने को मिल चुका है। सो कंपनी के बिजनेस को स्टडी कर लेना, आपको पता ही है इनका बिजनेस कौन सा है, जीवन साथी डॉट कॉम, देन उसी के साथ साथ शिक्षा डॉट कॉम, देन नौकरी डॉट कॉम, ये सारे डॉट कॉम डॉट कॉम वाली जो कंपनियां हैं ये इनका मेन बिजनेस है। सो अगर देखा गया तो ये सब कुछ जो भी चीज़ें यहाँ पे करते हैं ऑनलाइन ही करते थे एंड ये कोई अभी की बात नहीं, कंपनी बहुत पुरानी है, आप चेक कर सकते हो 2006 से तो ये इसकी लिस्टिंग हुई थी, तब से लेके अभी तक नहीं कंपनी ने बहुत ही शानदार अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया है। सो ये अच्छा परफॉर्मेंस का फायदा उन्हीं को मिला है जिन्होंने लॉन्ग टर्म में होल्ड किया था। शॉर्ट टर्म के हिसाब से अगर देखा गया तो इतना कुछ खास नहीं है, लॉन्ग टर्म के हिसाब से ये कंपनी बहुत ही अच्छे रिटर्न्स आपको दे सकता है। सेम चीज़ ब्लाइंडली जाके निवेश नहीं करना है, नंबर्स देखना है, उसके बाद आप चाहो अकॉर्डिंगली डिसीजन ले सकते हो। सो नौकरी इन्फो एज ये कंपनी आपके रडार के ऊपर जरूर यहाँ पे रहनी चाहिए, अच्छे डिस्काउंट के ऊपर फिलहाल तो देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों एक कंपनी जो कि लगातार नीचे ही गिरते हुए देखने को मिल रही है, एक साल में 26% के आसपास की गिरावट एंड पाँच साल की बात करें तो 200% के रिटर्न है, बट येस टॉप लेवल से बात करें तो 30 से 40% की गिरावट इस कंपनी में होते हुए देखने को मिली है। तो कंपनी का नाम है डिवीज लैबोरेटरीज। यस, डिवीज लैब की अगर मैं बात करूँ तो कंपनी अपने ही बिजनेस सेगमेंट में नंबर वन पोजीशन पे देखने को मिल जाती है। नो डाउट कोविड का इसका बहुत अच्छा खासा फायदा हम लोग को होते हुए देखने को मिला था। सो जैसे कोविड खत्म हो गया तो थोड़ा बहुत हम लोग को यहाँ पे गिरावट भी देखने को यहाँ पे मिल रहा है, क्योंकि डिमांड थोड़ा बहुत यहाँ पे घट जाता है। तो इसका अर्थ ये नहीं कि लॉन्ग टर्म के हिसाब से ये कंपनी खराब हो गई करके, लॉन्ग टर्म का विजन होना चाहिए। दोस्तों मैं आज भी देखता हूँ कि लोग अच्छे अच्छे SHARES को खरीदते रहते हैं एंड यहाँ पे मतलब मैं पूछता हूँ कि कितना टाइम हुआ होल्ड करके, तो दो महीने भी नहीं होते हैं। तो एक्चुअल में अगर आप निवेश कर रहे हो तो लॉन्ग टर्म का विजन ही लेकर आप लोगों ने यहाँ पे चलना चाहिए। अगर आप शॉर्ट टर्म का विजन लेकर चल रहे हो तो फिर आपको दिक्कत यहाँ पे हो सकती है। तो डिवीज लैब भी अगर मैं बात करूँ फार्मा इंडस्ट्री से रिलेटेड नंबर वन कंपनी है, अच्छा खासा गिरावट हम लोग को देखने को मिल रहा है। अगेन कहना चाहूँगा गिरावट हो रहा है इसलिए रैंडमली जाके खरीदोगे फंस जाओगे। आपको लगना चाहिए कि वो कंपनी अच्छी है या नहीं, बिजनेस वाइज समझ में आनी चाहिए, तभी जाके आपको सारा खेल समझ में आ जाएगा, राइट। तभी जाके आप डिसीजन ले पाओगे कि गिरावट में खरीदना है या नहीं खरीदना है। ऐसा नहीं कि बस यहाँ पे पाँच हज़ार का माल तीन हज़ार में मिल रहा है खरीद लेते हैं, ऐसा कोई बात नहीं, वो तीन हज़ार का डेढ़ हज़ार भी आ सकता है। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों ने समझ में आनी चाहिए। डिवीज लैब कोई खराब कंपनी नहीं, इससे रिलेटेड बिजनेस मॉडल क्या है, मैं मल्टीपल टाइम्स इससे रिलेटेड वीडियोस ऑलरेडी बना चुका, आप चैनल के ऊपर देख सकते हो। नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों एक स्टेबल टाइप की कंपनी जो कि है कोटक महिंद्रा बैंक। यस, इस कंपनी की अगर मैं बात करूं इसमें तो आप बिंदास जा सकते हो। अभी बिंदास जाना मतलब ये नहीं कि रिटर्न्स भी बिंदास मिलेंगे। एक साल की बात करें जिन्होंने निवेश किया होगा कितने रिटर्न्स बन रहे, कुछ भी नहीं, लगभग सवा सात परसेंट के आसपास नेगेटिव रिटर्न्स है। बट यस, ये कंपनी मल्टीपल टाइम्स पीटी करने के लिए बहुत शानदार है। पीटी करने के लिए मतलब जब भी नीचे आ जाता है मैं इसमें बिना डरे बिंदास यहाँ पे बाइंग कर लेता हूँ, क्योंकि पता है कभी ना कभी कमबैक हो जाता है। तो इजीली जो टारगेट है सात आठ परसेंट, दस परसेंट, साढ़े बारह टक्का ईजिली अचीव हो जाता है। तो उस हिसाब से आप चाहो तो इस कंपनी को जरूर कंसिडर कर सकते हैं। पाँच साल में इसके रिटर्न्स डबल रखने का हम लोग टारगेट रखते हैं। कितने रिटर्न्स है पाँच साल में? सत्तर परसेंट, ठीक है। बीच में आप देख सकते हैं कितना बड़ा कोविड के चलते गैप आया था, बट स्टिल जो कंपनी का जो पैटर्न है कि जाएगा तो ऊपर ही लेफ्ट टू राइट, तो वो अभी भी बरकरार है। तो डेफिनेटली अगर आप चाहो तो थोड़ा सा सेफ रिटर्न्स के साथ चलना चाहते हो तो कोटक बैंक को ज़रूर अपने रडार के ऊपर रख सकते हो। हालांकि मैं एक स्ट्रेट अवे वार्निंग देना चाहूँगा, if you are expecting more than hundred percent, two hundred percent, three hundred percent, right, so definitely आप कोटक को फिर क्या कर सकते हो, स्ट्रेट अवे इग्नोर कर सकते हो। ये थोड़ा सा स्टेबल टाइप का स्टॉक है। सो जानबूझ के मैंने इन, अ, पाँच छः स्टॉक्स जो मैं आपको बता रहा हूँ स्टडी पर्पज़ के लिए, तो उसमें एक थोड़ा सा मैंने ब्लू चिप टाइप का इस प्रकार का भी कंपनी यहाँ पे आपके सामने रखा है। सो जो लोग इंटरेस्टेड है ज़रूर इसके बारे में स्टडी कर सकते हैं। सो जितनी इंपॉर्टेंट वार्निंग थी वो भी सारी मैंने दे दी है। नेक्स्ट कंपनी की अगर हम लोग बात करें, 582 पे चलने वाली कंपनी, कौन सी कंपनी जिसका नाम है प्रिंस पाइप। यस दोस्तों, प्रिंस पाइप की बात करें सो देखा गया तो इसने ज़्यादा अभी तक नुकसान नहीं हुआ है, क्योंकि जिन्होंने भी निवेश किया था पहले से नियर बाय 300% के रिटर्न्स आज भी है। हाँ, जिन्होंने जस्ट, अ, मतलब अभी अभी निवेश यहाँ पे किया होगा तो उनको दिक्कतें यहाँ पे होती होगी। सो ये तो पहले इनको भी होती थी, यहाँ पे आप चेक कर सकते हो, यहाँ पे भी स्टॉक ज़बरदस्त गिरा था, तो वही चीज़ आप भी यहाँ पे झेल रहे हो। हाँ, थोड़ा सा मार्केट में यहाँ पे स्लो डाउन देखने को मिल रहा है, तो इसके चलते जो स्ट्रेचिंग हो रही है वो ज़्यादा देखने को मिल रही है। सो पाइप इंडस्ट्री की अगर हम लोग बात करें, उसमें ये कंपनी अच्छा यहाँ पे योगदान दे रही है। रॉ मटेरियल्स थोड़े से महंगे यहाँ पे हुए थे, इसके चलते पूरे सेक्टर में हम लोग को वो गड़बड़ी देखने को मिली थी। तो प्रिंस पाइप की भी अगर मैं बात करूँ दोस्तों, ये भी कोई ऐसी वैसी कंपनी नहीं, बहुत ही अच्छी कंपनी है। बट अगेन अच्छी कंपनी इसका अर्थ ये नहीं कि आपको फटाफट रिटर्न मिले करके। बहुत सारे लोग यहाँ पे जब स्टॉक भाग जाता है तब खरीद लेते हैं। देखिए अगेन कहना चाहूँगा, स्टॉक को अगर आप हायर लेवल पे भी खरीदते हो वो गलत बात नहीं है। गलत बात क्या है कि हम लोग सिर्फ स्टॉक भाग रहे हैं इसलिए खरीदते हैं। अगर आपको लगता है कि हाँ ये कंपनी का बिजनेस अच्छा है, बड़े-बड़े इन्वेस्टर स्टॉक को हायर लेवल पे खरीदते हैं, बट उनका स्टडी रहता है कि ये स्टॉक यहाँ से कई गुना और ज़्यादा बढ़ने वाला है, इसलिए वो खरीदते हैं, ना कि इसलिए कि सिर्फ स्टॉक यहाँ पे भागते जा रहे हैं कि मौका ना छूट जाए करके, वो फोमो के चलते नहीं खरीदते हैं। तो इसलिए कहना चाहूँगा कि प्रिंस पाइप एंड फिटिंग ये भी अच्छी कंपनी, ज़रूर रिजल्ट के बाद ही आप लोगों ने इन स्टॉक्स को सीरियस मोड के ऊपर कंसिडर करना है। देन दोस्तों आखिरी कंपनी की हम लोग बात करेंगे जो कि इसमें से सबसे ज़्यादा रिस्की मुझे अब लगती है। मतलब अगर आप चेक करोगे एक एक साल में कितनी गिरावट है यहाँ पे, तो बाप रे बाप पचास परसेंट गिरावट। सर ये इतने डेंजरस स्टॉक क्यों बताते हो? देखिए ये स्टॉक है ही वैसे, अगर आप माइक्रो कैप, अगर आप स्मॉल कैप में जाने की इच्छा रखते हो तो इस प्रकार का नज़ारा ये देखने को मिलेगा। हाँ, अगर आप ये नहीं देखना चाहते हो तो फिर आप कोटक महिंद्रा बैंक के साथ जा सकते हो, वहाँ पे इतनी बड़ी गिरावट नहीं होती, यूजुअली तो नहीं होती है, राइट। सो ये कौन सी कंपनी दोस्तों? ये कंपनी है H L E Glascoat. Yes, H L E Glascoat की अगर हम लोग बात करें, ये भी अच्छी कंपनी है, जे एम एम फॉडलर का ही कॉम्पिटिटर है। No doubt J M M Pfaudler बहुत बड़ी कंपनी है, उसके हिसाब से एच एल ई ग्लासकोट बहुत ही छोटी कंपनी है, बट जे एम एम फॉडलर में बहुत सारी हम लोग को चीज़ें देखने को यहाँ पे मिली थी जो कि एक इन्वेस्टर के लिए बहुत ही ज़्यादा रिस्की पैटर्न रहता है। तो इसके चलते एच एल ई ग्लासकोट ये छोटी कंपनी है, इसको आप अपने रडार के ऊपर रख सकते हैं। वैसे ये भी कंपनी कोई नुकसान वाली नहीं है, आपको लग रहा है कि एक साल में पचास परसेंट नुकसान है, पाँच साल जिन्होंने होल्ड किया है, आज भी अगर आप चेक करोगे, एक सेकेंड, ये तो, अ, एन एस ई की, अ, वेबसाइट रहेगी, मैं बी एस ई वाला डेटा दिखा देता हूँ।
ठीक है, मैंने यहाँ पे चेंज कर लिया बीएससी वाला डेटा क्योंकि एनएससी के ऊपर अभी अभी लिस्ट हुआ है। तो ये देखिए पाँच साल में कितना रिटर्न है, तेरह सौ परसेंट से भी ज़्यादा के रिटर्न। कब? जब कंपनी टॉप लेवल से भी फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा क्रैश हुआ है उसके बावजूद। सो इस प्रकार के रिटर्न्स अगर आपको चाहिए तो फिर बहुत ज़्यादा रिस्क भी लेना पड़ता है। प्रॉब्लम यही होती है कि हम लोग रिस्क मतलब रिटर्न के लिए जाते हैं बट रिस्क को निगलेक्ट कर देते हैं। तो फिर अगर ऐसा करोगे तो फिर जब स्टॉक नीचे आएगा फिर आपको दिक्कत होगी। तो क्या एच एल ई ग्लास कोट खराब हुआ है? तो खराब नहीं हुआ है, ये स्टॉक चलते ही ऐसे है, इनका नेचर ही वैसा है। अगर आप देखो कि इनका पाँच साल का तेरह सौ परसेंट के रिटर्न है, क्या ये हर साल ऐसा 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 चल के यहाँ पे आया? नहीं, एक ही टाइम पे फिर रिटर्न्स रॉकेट की तरह ये भागता है और फिर बहुत सारे लोगों को फिर वो अच्छा लगने लगता है, अरे भाग रहा है भाग रहा है भाग रहा है भाग रहा है और बस खरीद लिया। फिर खरीद लिया तो ज़बरदस्त गिरेगा ही, कभी ना कभी प्रॉफिट बुकिंग होगी, क्योंकि इसमें 10 12 15 परसेंट की प्रॉफिट बुकिंग नहीं होती, आराम से 30 40 50 परसेंट गिरता है। वही अभी हम लोग को देखने को मिल रहा है। सो इन केस अगर आपने ऑलरेडी भी खरीद के रखा होगा तो भी आपको मैं यही कहना चाहूँगा कि आप बिंदास यहाँ पे होल्ड कर सकते हो, कंपनी यहाँ पे खराब नहीं है, बट येस बहुत ज़्यादा ये कंपनियाँ पेशेंस टेस्ट करवाती है। सो आशा करता हूँ जितने भी इंपॉर्टेंट कुछ स्टॉक्स थे स्टडी पर्पज़ के लिए मैं अगेन कहना चाहूँगा दोस्तों, ये मेरे साइड से कोई रिकमेंडेशन नहीं, मैं अलग अलग स्टॉक आप लोगों को सीखने के लिए आपके सामने लेकर आता हूँ। सो इसमें से अगर आपको कोई स्टॉक लगता है कि हाँ ये इंटरेस्टिंग है, फिर भी उसमें ब्लाइंडली नहीं जाना है। क्वार्टर थ्री के रिजल्ट मस्ट है दोस्तों, उसको देखना है, उसके बाद आप लोगों ने अकॉर्डिंगली डिसीजन लेना है। सो आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो हेल्पफुल लगा होगा तो जरूर लाइक एंड शेयर कर देना। डीमैट अकाउंट अगर अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में पच्चीस वीडियो की लिस्ट आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया प्रॉपरली कमेंट सेक्शन में बता देना, तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स मेरे साइड से फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।